हेलो दोस्तों, welcome to ideal world. दोस्तों, सोशियोलॉजी में अगर बात की जाए तो पर्सनालिटीज़ कैसे डेवलप होती हैं लोगों की, ठीक है, उसमें डिफरेंट थ्योरीज दी जाती हैं, ठीक है, कि एक इंडिविजुअल जो होता है उसकी personality कैसे बनती है ओवर the years. इसी थियरी में एक थियरी है sigmund freud की, जिसे हम कहते हैं साइको एनालिटिक थियरी। वो कहती है कि जो एक इंडिविजुअल है उसका माइंड जो होता है वो तीन कंपोनेंट्स में डिवाइडेड होता है। नंबर वन आईडी होती है, नंबर टू ego होती है, नंबर थ्री superego होती है। फ्रॉइड कहता है कि जब इन तीनों कंपोनेंट्स का आपस में इंटरेक्शन होता है तो बंदे की एक personality डेवलप होती है, ठीक है। अब फ्रॉइड कहता है कि जो सबसे पहले माइंड में एक एक बंदे की जो चीज़ होती है वो होती है आईडी। आईडी क्या होता है? It is the instinctual part of the mind that responds immediately to wants and desires. The ID is chaotic and animal like, seeking pleasure and avoiding pain. ID कौन सा हिस्सा होता है दिमाग का जो बेसिकली आपको प्लेजर्स और वांट्स और डिज़ायर्स के बारे में आपको बताता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप कभी खाना देखते हैं, ठीक है, तो फ़ौरन आपको खाना खाने का दिल करता है, ठीक है, ये आपकी वांट होती है, आपकी डिज़ायर होती है। इसी तरह फ्रॉइड कहते हैं कि जो सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं वो भी बेसिकली आपके जो दिमाग का हिस्सा होता है आईडी जिसको कहते हैं, वहाँ से जनरेट हो रही होती हैं, ठीक है। आपको गुस्सा आता है, ठीक है। सो ये जो जितनी भी इंस्टिंक्चुअल होती हैं, ठीक है, इंस्टिंक्ट यानी आप सोचे समझे बगैर जो आपकी फीलिंग्स डेवलप हो जाती हैं, ठीक है, आपको गुस्सा आ जाता है, ठीक है, ये सारी जो दिमाग का हिस्सा है आईडी, उसको कहते हैं कि वो इन चीज़ों को बेसिकली उभारता है, ठीक है। तो ये जो बेसिकली जैसे फ्रॉइड कहते हैं कि these are animal like behaviours होते हैं, आईडी वो उस कंपोनेंट को जनरेट करता है। अब एनिमल लाइक क्या होते हैं? एनिमल भी लड़ रहे हैं इंसानों की तरह, उनको भी गुस्सा आता है, ठीक है, उनको भी भूख लगती है, उनकी भी सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं। तो ये बेसिकली आपकी एनिमलिस्टिक डिज़ायर्स होती हैं और ये इंस्टिंक्चुअल होती हैं, आप सोचे आप सोच के नहीं इनको करते बल्कि नेचुरली आपको आती हैं। दूसरा जो कंपोनेंट है इसके बाद देखने वाला वो फ्रॉइड कहता है कि superego होती है, ठीक है। अब superego क्या होती है पहले हम इसको पढ़ लेते हैं। The voice that incorporates the values and morals which are learned from one's parents and society. It tries to persuade the ID and ego to turn to moral goals rather than seeking pleasure, ठीक है। अब इससे भी पहले अगर हम पढ़ लें, superego को डिस्कस करने से पहले ज़रूरी है कि हम ego को पढ़ लें। ego क्या है? The ego is the decision making part of the mind. It uses reason and logic and tries to get the unrealistic ID to cooperate in real life. अब एक तो होगी आपकी एनिमलिस्टिक डिज़ायर जो कि आईडी में होती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको गुस्सा आना, आपकी सेक्सुअल डिज़ायर्स होना, ठीक है, भूख लगना, तो खाना खाने का दिल करना। दूसरी होती है ego. ego क्या होती है? आपका डिसीजन मेकिंग पार्ट होता है, ठीक है, माइंड में। जो माइंड जैसे आप सोचते हैं, ठीक है, कोई भी काम करने से पहले आप जो सोचते हैं, वो जो आपका माइंड का कंपोनेंट था ego, वो ego ego वो यूज़ होता है, ठीक है। It uses reason and logic, ठीक है, आप लॉजिक से कोई फैसला करते हैं। आईडी होता है वो आपका अनरियलिस्टिक होता है, उसको हर चीज़ करने का दिल करता है। He wants to have sex, उसको फूड खाने का दिल करेगा, जो मर्जी, गुस्सा आएगा, खुशी आएगी, ठीक है। जो ego होता है वो उसको मॉडरेट करता है क्योंकि वो दिमाग से सोचता है, डिसीजन मेकिंग यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल अगर आपको let suppose मैं मैं आपको जब गुस्सा आता है, ठीक है, तो that is an ID instinct है, लेकिन फिर आपको आपका दिमाग सोच के बताएगा, ठीक है, कि यार नहीं गुस्सा ना करो, ठीक है, इससे नुकसान होगा, अगर आप गुस्से से आप शायद लड़ पड़ोगे तो जानी नुकसान हो जाएगा। सो ये जो सोच रहा होता है ये आपका आईडी ego जो आपका कंपोनेंट होता है ego सोच रहा होता है, ठीक है। तो ego जो होता है बेसिकली आपके जो अनरियलिस्टिक आईडी होता है, ठीक है, उसको मॉडरेट करता है, ठीक है। अब तीसरा जो कंपोनेंट है सुपर ईगो, ठीक है, सुपर ईगो क्या कहता है, it is the voice that incorporates the values and morals which are learn from one's parents and society. It tries to persuade the ID and ego to turn to moral goals rather than seeking pleasure. अब हमने देखा जो आईडी होता है वो प्लेजर सीकिंग होता है, ego होता है वो डिसीजन मेकिंग करता है थ्रू रीजन एंड लॉजिक, और सुपर ईगो क्या होती है, ये आप दोनों का रिकनसाइल कराता है, ठीक है, आईडी और ego को रिकनसाइल कराता है। सुपर ईगो बेसिकली आपने जो ओवर द ईयर्स आपने वैल्यूज़ और मॉरल्स लर्न की होती हैं सोशलाइजेशन से, फॉर एग्जांपल आपके पेरेंट्स ने आपको सिखाया है, ठीक है, कि यार गुस्सा नहीं करना, ठीक है, आपके पेरेंट्स ने आपको सिखाया है कि झूठ नहीं बोलना, ठीक है, तो ये सारा सुपर ईगो है, ठीक है, आपके पेरेंट्स ने आपकी ग्रूमिंग ऐसे की, आपको सोशलाइज ऐसे की है, ठीक है। तो ये जो होता है सुपर ईगो, ये आपके आईडी और ego को बेसिकली मॉडरेट करता है, ठीक है, ये आपके ego को यूज़ करता है कि यार डिसीजन मेकिंग बनानी है थ्रू रीज़न और आईडी को कंट्रोल में रखना है, हमने आईडी को चेक एंड बैलेंस करना है। सो सुपर तो ये जो हमारे तीन कंपोनेंट्स है ब्रेन के, जब ये इंटरेक्ट करते हैं तो एक personality होती है। अब जिन लोगों में आईडी कंपोनेंट डोमिनेंट होता है वो क्या होंगे, वो आपको देखेंगे कि बड़े इमोशनल होते हैं, उनको फ़ौरन गुस्सा आ जाएगा, आस्तीन चढ़ा लेंगे, लड़ना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। जिनमें ego का कंपोनेंट डोमिनेंट होता है वो क्या करेंगे, वो बड़े रैशनल होंगे, आपको देखा होगा वो बड़ा तहम्मुल से, सब्र तहम्मुल से डिसीजन लेते हैं, कभी जल्दी नहीं करते, जल्दबाजी नहीं करते। फिर जिन लोगों का सुपर ईगो जो होता है डोमिनेंट होता है वो क्या कहते हैं, बड़े मॉरलिस्टिक होते हैं, ठीक है, वो हर चीज़ को करने से पहले पहले सोचेंगे यार ये सही भी है गलत है, क्या मैं ठीक कर रहा हूँ, क्या माशरा इस चीज़ की इजाज़त देता है, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, ठीक है। तो ये सुपर ईगो कॉन्सेप्ट है। तो हम देखें कि आईडी एनिमलिस्टिक प्लेजर्स को चीज़ करता है, ego आपका लॉजिकल डिसीजन मेकिंग करता है, और सुपर ईगो जो है वो आपका मॉरल्स एंड वैल्यूज़ को देखता है कि यार सोसाइटी क्या सोचेगी मैं ये काम करूँगा। तो ये तीनों जब इंटरेक्ट करते हैं तो कोई एक एक किस्म की personality जन्म लेती है, और तीनों में से जो डोमिनेंट होगा वही डिसाइड करेगा कि किसी एक इंडिविजुअल की personality किस नेचर की होगी। आई होप इस वीडियो से आपको sigmund freud की साइको एनालिटिक थ्योरी की समझ आई होगी कि id ego और सुपर ईगो में क्या फ़र्क होते हैं और तीनों कैसे इंटरेक्ट करके एक personality बनाती हैं। For more videos keep watching and do subscribe.